आप सबको मेरा नमस्ते मैं आपको अभी दो टुटॉल दिखाने वाली हूँ यह दो टुटॉल हम लोगों ने अचली हमारे कलीग है डॉक्टर रेखा उनका वूइप में चप्टर है नॉनकी कमिलिकमिल दिजीस उसमें वह उन्हों नें भी बताया कि उनको जबिदласт की पार्टिया होती है वर्डयर पार्टिय यह पार्टिय होती है कुछ भी पार्टी हो गई तो बहुत सारी बच्चे लोग बहुत जंक फूड खाते हैं उन्होंने हमको बताया कि उनको ऐसी रेसिपीज चाहिए जो अच्छी हो जुसमें पोशक तत्व भी हो जो थोड़ी पार्टी में बच्चों को अच्छी भी लगे थोड़ी कलर्फुल भी हो लेकिन सारे नाच्रल फूर्ट से बने हुए तो यह जो तो है वो मैं आपको आज बनता है वैसे ही आपको घर के लिए बनाने है यह से पार्टी रेसिपी समें ज्यादा फरूट ऍटाले है तो ज्य्या थोड़ा मीठा एपको ज्यादा मीठा बच्चों को हरोक्त देने की ज़रुत नहीं हैं बच्चों के पाल्टी के लिए स्वादिष्ट आहार पर बने स्पोकन ट्युटोरियल में आपका स्वागत है इस ट्युटोरियल में हम सीखेंगे बच्चों का भोजन बनाते समय ध्यान रखने वाली बाते उनके लिए कुछ पौश्टिक शाकाहरी आहार तैयार करना बाल्यावस्था तेजी से वृध्धी और विकास का समय है इस दोरान शारीरीक और मानसीक दोनों तरह का विकास होता है इसलिए जरूरी है कि बच्चों को परियाप्त मात्रा में पोशक तत्वों का सेवन कराना चाहिए उन्हें कम उम्र से ही स्वस्थ भोजन खाने के लिए प्रोच्साहित करना चाहिए सभी खाद्य समुहों को शामील करके उनका खाना पोशक तत्वों से भरपूर होना चाहिए खाना रंगीन और उनको आकरशित करने वाला होना चाहिए अब हम कुछ स्वादीश्ट पौश्टी खाने बनाना सीखेंगे जो बच्चों को दिया जा सकता है पहला है मखाने का चटपट भेल इसको बनाने के लिए जरुरी सामगरी है तीन चोथाई कप मखना पाव कप कटा टमाटर पाव कप कटा प्याज दो बड़े चमच कटा कच्चा आम दो बड़े चमच भुनी मूंग फली दो बड़े चमच नीम्बु का रस दो बड़े चमच धनिया के धुले पत्ते आपको यह भी चाहिए आधा छोटा चमच चाट मसाला आधा छोटा चमच लाल मिर्च पावडर अपने स्वात अनुसार नमक ले बनाने का तरीका एक पैन में मखाने को धीमी आज पर कुरकुरे होने तक भुने भुनने के बाद उन्हें पैन से हटाए और कुछ मिंटों तक ठंडा होने दे एक एक करके बाकी सामगरी डाले सबको अच्छे से मिलाए और परों से अगला है पनीर कबाब इसको बनाने के लिए जरूरी सामगरिया है पचास ग्राम या दो बड़े चमच कसा हुआ पनीर सो ग्राम या चार बड़े चमच दही आधा कटा प्याद आधी कटी शिमला मिर्च एक मुठी धनिया के धुले पत्ते दो बड़े चमच भूनी सूजी इस रेसिपी को बनाने के लिए जरूरी मसाले है पाव छोटा चमच जीरा पावडर पाव छोटा चमच लाल मिर्च पावडर पाव छोटा चमच काली मिर्च पावडर आपको दो बड़े चमच तेल या घी की भी जरुरत होगी और स्वाद के अनुसार नमक बनाने का तरीका इसके लिए हमें गाढ़ा दही चाहिए इसके लिए दही को चलनी में डाले और उसके नीचे एक कटोरी रखे इसे ढखे और दो से तीन घंटे तक अलग रखे गाढ़े दही को चलनी से कटोरी में डाले इसमें कटी सबजी, कसापणीर और मसाले डाले सभी को अच्छे से मिलाए और गोल आकार में कबाब बनाए अब भुनी सुजी इस पर सब तरफ से लगाए इन कबाबों को 20 से 30 मिनट तक रेफ्रिजरेटर में रखे पेन में तेल गरम करे और कबाब को हलका तले धीमी आज पर दोनों और से हलका सुनहरा होने तक पकाए पनिर कबाब तयार है तीसरा हम सीखेंगे पालक का जूस इसे बनाने के लिए आपको चाहिए आधा कप या एक मुठी धुला पालक एक छोटा केला आधा सेब देड बड़ा चमच दही बनाने का तरीका बरतन में एक गिलास पानी उबाले पानी उबलने के बाद पालक डाले और एक मिनट तक पकाए पानी से निकाले और पालक को ठंडा होने के लिए रखे फलों को धोये, छीले और काटे कटे फल, पालक और दही को मिक्सी में डाले इसका मुला यमसा पेंस्ट बनाए गाढ़ापन कम या ज़्यादा करने के लिए पाव कब पानी डाल सकते है इसे गिलास में डाले और परो से आप इसे कुछ कसे हुए सेब से सजा सकते है आखरी में सीखेंगे हरे मूंग का रैप इसे बनाने के लिए आपको चाहिए 30 ग्राम या आधा कप मूंग 4 से 5 पनीर के टुकडे 2 बड़ा चमच दही आधा कटा गाजर एक छोटा कटा प्याज आधी कटी शिमला मिर्च आपको यह भी चाहिए मुठी भर कटी पत्ता गोभी एक हरी मिर्च चुटकी भर हल्दी आधा छोटा चमच लाल मिर्च पावडर नमक स्वाद अनुसार दो छोटा चमच तेल बनाने का तरीका मूँ को धोए और राद भर भीगो कर रखे अगले दिन पानी से निकाले और मिक्सी में डाले हरी मिर्च और आधा गिलास पानी डाल कर मुलायम पेस्ट बनाए इस पेस्ट को कटोरे में डाले नमक डाले और अच्छे से मिलाए इसे बाद के उप्योग के लिए अलग रखे अब मैं आपको रेप में भरने वाला मिश्रन बनाने का तरीका बताऊंगी एक कटोरे में दो बड़े चम्मच दही डाले और नरम होने तक फेटे इसमें दही, लाल मिर्च पावडर और नमक डाले सभी को अच्छे से मिलाए और पनीर के टुकडे डाले टुकडों पर अच्छे से परत लगाए इसे बीस मिनेट के लिए अलग रखे सुनैरा होने तक पनीर के टुकडों को हलका तले इन्हें ठंडा होने के लिए रख दे साथ ही साथ पैन में एक छोटा चम्मच तेल गर्म करे सभी कटी सबजी डाले इन सबजीों के गरम होने तक पाँच से दस मिनेट तक तले एक चुटकी नमग डाले और आंच से हटा दे याद रखे कि नमग शुरुवात में न डाले नहीं तो सबजी या पानी छोड़ेगी इसे बाद के इस्तमाल के लिए अलग रखे अब हम देखेंगे कि रेप कैसे बनाए पैन में तेल गर्म करें एक चमच पेस्ट डाले जो हमने पहले बनाया था पेस्ट को डोसे की तरह समान रूप से फैलाएं दोनों तरफ से पकाएं इसमें तीन से चार मिनट लगेंगे यार डोसे को प्लेट में रखे तली सबजियों और पनीर के टुकडों को डोसे के बीच में रखे डोसे को रोल करें और गर्मा गरम परोसे इस टुटोरियल में बताए गए सभी खाने प्रोटीन, अच्छे फाट, कैल्शियम, फोलेट और मैगनेशियम से भरपूर है ये आईरन, पोटाशियम और फोस्परस से भी भरपूर है अब यह टुटोरियल यही समाप्थ होता है यह स्क्रिप्ट विका सेमवाल द्वारा अनुवादित है मैं स्नेहां किता देवगेकर अब आप से विदा लेती हूँ हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद बच्चों की पार्टियों के लिए पोश्टिक शाकाहारी खाना बनाने के तरीकों पर बने स्पोकन टुटोरियल में आपका स्वागत है इस टुटोरियल में हम सीखेंगे अच्छे पोशन का महत्व कुछ पोश्टिक खाना बनाने के तरीके बाले अवस्था में अच्छा पोशन बहुत महत्वपूर्ण होता है यह तेजी से वृद्धी और विकास का समय होता है इस समय में शारीरिक और मानसिक विकास होता है बच्चों को स्वस्थ भोजन करने के लिए पोश्टिक भोजन रोज, समारोहों में और पाटियों में भी खाना चाहिए जैसे की जनम दिवस पर, पिकनिक, मिलनसार सभाओं में आदी इन मौकों पर बच्चे अक्सर जन्क फूट खाते हैं बे इसके आदी हो सकते हैं और इसे रोज मांग सकते हैं इसी लिए अच्छा होगा कि पार्टियों में भी जन्क फूट से परहेज करें जन्क फूट के हानिकारक प्रभावों के बारे में अन्य टुटोरियल में विस्तार से समझाया गया है अधिक जानकारी के लिए कृपया हमारी वेब साइट पर जाएं किसी समारो के दौरान या किसी पार्टी में नुकसान दायक भोजन नहीं होना चाहिए थोड़े से प्रयास और योजना से स्वस्थ खाना परोसा जा सकता है खाने की प्रस्तुती भी महत्वपूर्ण है यदी खाना दिखने में अच्छा हो तो बच्चे इसे शौक से खाएंगे इसलिए भोजन, रंगीन और उनके लिए आकरशक होना चाहिए बहुत सारे पौश्टिक खाने हैं जो स्वादिष्ट होने के साथ-साथ बनाने में भी आसान है इन मेंसे कुछ खाने बनाना सीखते हैं बच्चों की पार्टी में केक की जरूरत होती है इसलिए पहला सीखेंगे कंगणी का कप केक इसे बनाने के लिए हमें चाहिए 30 क्राम या 2 बड़े चमच कंगणी का आटा 50 मिलिलीटर दूद दो बड़े चमच पिगला नमकीन मक्षन एक बड़ा चमच कोको पाउडर बीच के बिना वाले 5 खजूरों का पेस्ट हमें यह भी चाहिए 5 बादाम कटे हुए 5 काजू कटे हुए एक छोटा चमच बेकिंग पाउडर एक छोटा चमच बेकिंग सोडा बनाने का तरीका एक कटोरी लें और उस पर चन्नी रखें कंगनी का आटा, कोको पाउडर, बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा डालें सबी को एक साथ चाने इसमें पिगला मक्षन डालें और अच्छे से मिलाएं अब धीरे से दूद डालें और नरम घोल बनाएं खजूर पेस डालें और फिर से मिलाएं कप केक के सांचे पर थोड़ा सा तेल लगाएं सांचे में तैयार घोल को डालें घोल के उपर कटे मेवे डालें प्रेशर कुकर में आधा कप नमक डालें कुकर के अंदर एक स्टैन रखें ध्यान रहे कि कुकर में पानी ना डालें प्रेशर कुकर को बिना सीटी और गैस्केट के दस मिनट तक गरम करें दस मिनट के बाद सांचे को स्टैन पर रखें धकन बंद कर दें और इसे धीमी आँच पर पच्चिस मिनट तक पकाएं तूथपिक से जांचें कि वे पक गए हैं या नहीं यदि टूथपिक बाहर साफ निकलती है तो उन्हें आँच से हटा दें और ठंडा होने दें यदि यह साफ बाहर नहीं निकलती है तो और दस मिनट तक पकाएं ठंडे होने के बाद उन्हें सांचे से निकालें और परोसें अगला है बेग किये हुए शकरकंद के स्ट्रिप इसको बनाने के लिए आपको चाहिए एक मध्यमाकार का शकरकंद दो छोटे चमच तेल एक छोटा चमच लाल मिर्च पाउडर एक चमच चाट मसाला नमक स्वाद अनुसार आप इसमें औरिगेनों भी मिला सकते हैं शकरकंद को धोएं और छीलें इन्हें लंबे टुकड़ों के रूप में काटें कटोरी में तेल और अन्य मसाले लें शकरकंद के टुकड़ों को इसमें डालें अब सभी टुकड़ों पर मसाले लगाएं बेकिंग ट्रे पर बटर पेपर की एक शीट रखें शकरकंद के टुकड़ों को एक दूसरे से आधा इंच की दूरी पर इस पर रखें और ओवन को 200 डिग्री पहले गरम करें फिर शकरकंद के टुकड़ों को 15 मिनट तक बेग करें उन्हें पल्टे और 15 मिनट फिर से बेग करें बेक किये शकरकंद के स्ट्रिप तैयार हैं अगला सीखेंगे दही और अनार का लॉलिपॉप इसे बनाने के लिए हमें चाहिए 100 ग्राम या एक छोटा कप दही एक छोटा कप अनार के दाने बनाने का तरीका एक कटोरी में दही डालें और नरम होने तक फैंटे इसमें अनार के दाने डालें और अच्छे से मिलाएं इस मिश्रन को लॉलिपॉप के सांचे में डालें और इसे 4-6 घंटे तक फ्रिज में रखें यदि आपके पास सांचा नहीं है तो आप इसे गिलास में डाल सकते हैं एक आइसक्रीम की स्टिक या चम्मच रखें और इसे 4 घंटे तक फ्रिज में रखें इसे फ्रिज से निकालें सांचे को गरम पानी में डुबोएं और फिर सांचे को हटा दें दही और अनार का लॉलिपॉप तैयार है आखरी सीखेंगे भूनी हुई चनादाल के पाउडर की छाच इसे बनाने के लिए हमें जरूरत होगी दो बड़े चम्मच भूनी चनादाल दो बड़े चम्मच दही नमक स्वाद अनुसार कुछ धुले और कटे पुधीना के पत्ते एक चुटकी जीरा पाउडर बनाने का तरीका भूनी चनादाल को पीस कर पाउडर बनाएं एक कटोरी या गिलास में नरम होने तक दही को फेंटे इसमें डेड़ बड़े चम्मच भूनी हुई चनादाल का पाउडर डाले बिना गुटली बने अच्छे से मिलाएं इसमें एक गिलास पानी डाले और फिर से मिलाएं एक चुटकी नमक और जीरा पाउडर डाले और अच्छे से मिलाएं इसे गिलास में डाले और पुदीना के पत्तों से सजाएं बुनी हुई चनादाल के पाउडर की चाच तैयार है सिखाए गए सब भी खाने प्रोटीन, अच्छे फैट, कैल्शियम, फोलेट और मैगनीशियम से भरपूर हैं यह आईरन, पोटैशियम और फोस्फोरस से भी भरपूर हैं अब यह टुटारियल यहीं समाप्त होता है यह स्क्रिप्ट विकास सेमवाल द्वारा अनुवादित है मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद बच्चों के लिए पोश्टिक शाकहारी नाष्टा बनाने के तरीकों पर बने स्पोकन टुटारियल में आपका स्वागत है इस टुटारियल में हम सीखेंगे बच्चों में पोशन का महत्व बच्चों के लिए कुछ नाष्टा तयार करना बच्चपन शैश्वा अवस्था और किशोरा अवस्था के बीच का समय होता है यह तेजी से होने वाले शारिरिक और मानसिक विकास का समय है इस दोरान बच्चों को कई प्रकार के पौश्टिक आहार खाने चाहिए यही सुनश्चित करेगा कि उनके बढ़ते शरीर की जरूरते पूरी हो रही है बच्चपन में अपर्याप्त पोशन के कुछ खराब प्रभाव हो सकते हैं जैसे कि कम विकास और कमजोर रोग प्रतिरोधक शक्ती अलग-अलग पोशन से जुड़ी कमियों का भी खत्रा हो सकता है जैसे कि खून की कमी और रिक्यत्स इसलिए जरूरी है कि बच्चे पोशक तत्वों से भरपूर खाना खाएं बच्पन से ही स्वस्थ खाना खाने के लिए उन्हें प्रोथसाहित करना चाहिए आईए कुछ स्वादिष्ट और पोश्टिक नाश्टा बनाने के तरीके देखते हैं पहला है तेल के मिश्रन के साथ स्वादिष्ट जवार और सोया डोसा इसके लिए चाहिए डेड बड़ा चमच सोया बीन दो चमच जवार दो चमच उड़त डाल एक चमच मेथी दाना तिल के मिश्रन के लिए चाहिए दो चमच भुनी चना डाल दो चमच उड़त डाल दो चमच तिल दो सुखी लाल मिर्च एक टहनी कड़ी पत्ता नमक स्वाद अनुसार एक चमच तेल या घी की भी जरूरत होगी जवार, उड़त और सोया बीन को धोएं और आट घंटे के लिए भिगो दें उसी बर्तन में मेथी दाने भी भिगो दें आट घंटे बाद इन्हें पीस कर मुलायम घोल बना लें इस घोल को कटोरे में निकालें खमीर उठने के लिए साथ से आट घंटे इस कटोरे को गरम जगह पर रखें खमीर उठने के बाद एक बर्तन गरम करें लाल मिर्च और कड़ी पत्ते को कुरकुरा होने तक सूखा भूनें उसे ठंडा होने के लिए रखें उसी बर्तन में चनादाल, उड़त दाल और तेल भूनें इन्हें हलका भूरा होने तक भूनें इसे ठंडा होने के लिए रखें ठंडा होने के बाद पाउडर बनाएं इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे अब गोल में नमक डालें और अच्छे से मिलाएं तवे पर तेल या घी गरम करें घोल डालें और डोसा बनाने के लिए सामान रूप से फैलाएं डोसा थोड़ा पकने पर इसके उपर दो चमच तैयार किया पाउडर डालें डोसा पकने तक धककन से धकें स्वादिष्ट जवार और सोया डोसा तैयार है यदि जवार नहीं है तो सावा या कंगणी का इस्तेमाल कर सकते हैं सोया बीन के जगा लोबिया या चने का इस्तेमाल कर सकते हैं अगला सीखेंगे चने के कटलेट इसके लिए चाहिए पचास ग्राम अंकुरित चने चालिस ग्राम या डेड़ चमच दही एक छोटा कटा हुआ गाजर एक छोटा बारीक कटा प्याज पंद्रा ग्राम या एक बड़ा चमच भूना बेसन बीस ग्राम तिल ये भी चाहिए होगा आधा चमच हल्दी पाउडर एक चमच मिर्च पाउडर एक चमच अद्रक लहसुन पेस्ट दो चमच तेल या घी नमक स्वाद अनुसार पहले मैं अंकुरन का तरीका बताऊंगी चने धोकर रात भर या 6-8 घंटे के लिए पानी में भिगो दें बाद में पानी निकाल दें और चने को एक साफ मलमल के कपड़े में बांध लें इसे 6-8 घंटे के लिए किसी गरम जगह पर रख दें और इसे अंकुरित होने दें जब चने अंकुरित हो जाएं तो कुकर में 3 सीटी तक पकाएं भाप निकलने तक इसे अलग रखें और ठंडा होने दें फिर कटोरे में निकालें और अच्छे से मसल लें इसमें प्याज, गाजर और भुना हुआ बेसन डालें और मिलाएं अब मसाले, नमक, अदरक लहसुन पेस्ट और दही डालें सब मिलाएं और चार गोले बना लें गोले के चप्टे कटलेट बना लें कटलेट पर बाहर से तेल लगाकर अलग रखें तवे पर तेल या घी गरम करें कटलेट को दोनों तरफ सुनहरा भूरा होने तक तलें चने के कटलेट तैयार हैं यदि चने नहीं हैं तो मोट या लोबिया इस्तेमाल करें मूंग या सोयाबीन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं अगला है अंकुरित लोबिया का पराठा इसके लिए चाहिए मिक्सी में दरदरा पेस्ट बनाएं मिक्सी ना हो तो सिलबटे का इस्तेमाल करें बरतन में तेल गरम करें जीरा और फिर तेल डालें इनके रंग बदलने तक भूनें लोबिया का पेस्ट डालकर दो मिनट तक और भूनें नमक और हल्दी पाउडर डालें और पांच मिनट पकाएं इसे ठंडा होने के लिए रख दें अब मैं बताऊंगी कि पराठा कैसे बनाते हैं आटे को कटोरे में डालें जरूरत के जितना पानी डालकर आटा गूंथ लें बेलन से लोई को चप्टा करें चप्टी लोई पर लोबिया का पेस्ट रखें सभी और से बंद करें इस पर थोड़ा आटा लगाकर पराठे के आकार में बेलें तवा गरम करें और पराठे पर घी या तेल लगा कर दोनों तरफ से सेक लें अंकुरित लोबिया का पराठा तैयार है लोबिया ना हो तो मूंग या हरी मटर का इस्तेमाल करें अगला सीखेंगे स्वादिश्ट अंकुरित मूंग रैप इसके लिए चाहिए आधा कप अंकुरित मूंग एक चोथाई कप मल्टेड रागी का आटा एक बड़ा चमच बेसन एक चोथाई कप चूरा किया पनीर एक बड़ा चमच कटा हुआ प्याज एक बड़ा चमच कटा हुआ टमाटर एक चोथाई चमच इनकी भी जरूरत होगी हल्दी पाउडर, धनिया और जीरा पाउडर जीरा, कड़ी पत्ता पाउडर सहजन के पत्तों का पाउडर बताई गई सामगरी के अलावा ये भी चाहिए होगा आधा नीम्बू, एक बड़ा चमच, तेल या घी नमक स्वाद अनुसार पहले कड़ी पत्ते और सहजन के पत्तों का पाउडर बनाना सीखते हैं पत्तों को धोकर सुखाएं फिर मिक्सर या ग्राइंडर में पाउडर बनाएं पाउडर को साफ और सूखी बोतल में रखें मौल्टेड रागी के आटे के लिए रागी को रात बर बिगोएं बाद में मलमल के कपड़े में बांध कर गरम जगह पर 6-8 घंटे रखें इसके अंकुरित हो जाने के बाद अंकुरित रागी को लोहे की कड़ाही में सूखा भूनें इसे ठंडा होने दें इसके बाद इसे ग्राइंडर में पीस कर आटा बना लें और फिर अलग रख दें लोहे के बरतन में तेल गरम करें जीरा, सूखे मसाले और पाउडर डालें कटा हुआ प्याज और टमाटर डालें और मुलायम होने तक भूनें अब मूंग डालें और इसे दस मिनट तक पकाएं पनीर और नमक डालें पांच से दस मिनट तक पकाएं एक चोथाई कब पानी डालें और पांच से दस मिनट तक पकने दें आंच बंद करें और इसे ठंडा होने दें फिर नीम्भू का रस डालें और मिश्रन को अलग रखें अब मल्टेड रागी के आटे और बेसन को कटोरे में डालें गुनगुना पानी डालकर लोई बनाएं अब गोल पराठा बे लें पराठे को लोहे के तवे पर दोनों तरफ से पकाएं पराठे को प्लेट में रखें और मूंग के मिश्रन को पराठे के बीच में रखें उसका रैप बनाएं और परोसें यदि मूंग नहीं है तो मूठ डाल या राजमा इस्तेमाल करें अगला नाश्ता है अंकुरित सोया बीन का कटलेट इसके लिए चाहिए एक चोथाई कप सोया बीन एक चोथाई कप चना दाल आधा चुकंदर एक चोथाई कप उबले मटर दो बड़े चमच भूनी मूंग फली का पाउडर एक चमच बेसन बाकी चीजे हैं एक चमच धनिया पाउडर आधा चमच लाल मिर्च पाउडर आधा चमच सुखे आम का पाउडर दो बड़ा चमच तिल एक चमच तेल नमक स्वाद अनुसार जैसा इस ट्यूटोरियल में पहले बताया गया है पहले सोया बीन को अंकुरित करें अंकुरित होने तक सोया बीन को दिन में दो से तीन बार तक धोग कर चानना याद रखें इससे सोया बीन खराब होने से बचेगा सोया बीन अंकुरित होने में लगभग तीन से चार दिन लग सकते हैं जब सोया बीन अंकुरित होने लगे तो चना दाल को एक रात के लिए भिगो दें अगले दिन चान लें प्रेशर कुकर में चना दाल और अंकुरित सोया बीन को एक साथ पकाएं एक कप पानी डाल कर एक सीटी होने तक पकाएं भाप निकलने दे फिर ठंडा होने दे गाढ़ा पेस्ट बनाने के लिए सोया बीन और चना दाल को एक साथ पीसें इसी हुई सोया बीन और चना दाल का गाढ़ा पेस्ट एक कटोरे में डालें कद्दुकस किया चुकंदर और उबले मटर डालें भुनी मुंखफली का पाउडर और बेसन डालें अब बाकी मसाले डालें और अच्छे से मिलाएं फिर छोटा गोलाकार का कटलेट बनाएं इस पर चारों और तिल लगाएं तवे पर तेल गरम करें और कटलेट को दोनों और से पका लें सोय बिन कटलेट तैयार है यदि सोय बिन नहीं है तो लोबिया इस्तेमाल करें अगला है स्वादिष्ट रागी डोसा इसके लिए चाहिए एक चौथाई कप या 30 ग्राम मल्टिड रागी का पाउडर एक चौथाई कप या 30 ग्राम उड़द डाल आधा चमच मेथी दाना आधा चमच भुने अलसी के बीज एक बड़ा चमच दही स्वाद अनुसार नमक एक चमच तेल या मक्खन टुटोरियल में बताये गए तरीके से रागी का पाउडर तयार करें फिर पाउडर को बाद के इस्तेमाल के लिए अलग रखें अब उड़त डाल और मेथी दानों को तीन से चार घंटे के लिए बिगोएं मुलायम घोल बनाने के लिए इसमें थोड़ा पाउडर डाल कर पीसें इसमें रागी का पाउडर मिलाएं जो पहले बनाया था घोल में भुने हुए अलसी के बीज का पाउडर भी डालें दही और नमक डालें फिर अच्छे से मिलाएं घोल को ढक दें और रात भर खमीर उठने के लिए रखें खमीर उठने के बाद गाढ़े पन को अनुकूल बनाने के लिए थोड़ा पानी मिला सकते हैं तवे पर तेल गरम करें और आधे प्यास से चारो और फेला दें तवे पर एक पूरा चम्मच घोल डालें और गोलाकार फेलाएं धीमियाज पर दोनों तरफ पकाएं स्वादिश्ट रागी डोसा तयार है रागी की जगह बाजरा या जवार का इस्तेमाल भी कर सकते हैं आखरी नाष्टा है कच्चे आम और कुरकुरे मूंख फिली का सलाद आपको चाहिए 50 ग्राम या एक छोटा कच्चा आम एक टमाटर एक मुठी भुनी मूंख फिली एक मुठी धन्या की पतियां एक नीम्बू, एक हरी मिर्च, नमक, स्वाद अनुसार अब मैं तरीका बताऊंगी कच्चे आम को धोएं छीलें और बीज निकाल लें कच्चे आम और टमाटर को बारी काटें एक कटोरे में कटा हुआ कच्चा आम और टमाटर लें मुंख फिली, हरी मिर्च और नमक डालें इसमें एक नीम्बू निचोडें अच्छे से मिलाएं कच्चे आम और कुरकुरी मुंख फिली का सलाद तैयार है इसे बनाने के लिए कच्चे आम की जगह किसी भी मौसमी फल का इस्तिमाल कर सकते हैं ये सबी खाने विभिन पोशक तत्वों के अच्छे स्रोथ हैं अच्छे स्वास्त के लिए इन्हें अपने रोज के खाने में शामिल करें इसी के साथ यह टुटॉरियल समाप्त होता है आयाईटी बॉंबे से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद हमसे बॉस्त के लिए दोज समाप्त है झाल झाल